जय श्री राम भक्तों, ब्रह्म मुहूर्त में उठकर अपने आप से बोलें ये तीन वाक्य, तो आपके जीवन में सब कुछ इतना अच्छा होने लगेगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। भक्तों, सबसे पहले तो आप ये अच्छी तरह से समझ लें कि ये जो भी वाक्य बोलने हैं ये आपको प्रतिदिन बोलने हैं। ये नहीं है कि एक दिन बोल लोगे, रोज आना बोलने, तीन ही तो वाक्य बोलने, देर कितनी लगनी है। उठते ही ये काम आप बेड पर लेटे लेटे या बैठे बैठे भी कर सकते हो, और नहा धो के करना चाहो तो बाद में कर सकते हो, मर्जी आपकी है। अब इनका क्या असर होगा, देखो, एक तो ब्रह्म मुहूर्त का समय है, तो वैसे ही आप ईश्वर से कनेक्ट हो जाते हो, और ब्रह्म मुहूर्त को अमृत बेला कहा जाता है, तो आसमान से उस समय अमृत बरसता है, ईश्वर अमृत बरसाते हैं, कोई किस्मत वाला ही उस अमृत को ग्रहण पर कर पाता है। तो एक तो ब्रह्म मुहूर्त का बेनिफिट मिलेगा आपको, ऊपर से तीन ही वाक्य क्यों बोलने हैं, जो तीन नंबर है उसका बहुत ही महत्व है। तीन का मतलब तीन ब्रह्मा विष्णु महेश, तीन ही शिव शंकर का जो शिवलिंग होता है उसके ऊपर आपने तीन रेखाएं देखी होंगी। तीन, तीन का मतलब विशेष महत्व होता है। तो तीन बार जब भी कोई आप काम करते हो उसका आपको लाभ बढ़ के मिलता है। और तीन ही गुण होते हैं, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। तो तीन के ऊपर बहुत सारी बातें हम तीन का बताने लग गए तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए तीन ही बार तीन वाक्य बोलना है, तीन वाक्य केवल, और तीन ही मिनट बोलने हैं। क्या ये तीन वाक्य एक बार में तीनों वाक्य, फिर दूसरी बार में तीनों वाक्य, फिर तीसरी बार में तीनों वाक्य, तीन मिनट में आप ये तीन वाक्य जितनी बार भी बोल सके उतनी बार इन तीन वाक्यों को दोहराना है आपको। अब हम आपको ये भी बता देते हैं कि ये वाक्य बोलने से किस तरह से आपके साथ सब अच्छा होने लगेगा। ईश्वर हर जगह व्याप्त हैं, कण कण में व्याप्त हैं, और ईश्वर की कृपा भी हर जीव के ऊपर समान रूप से बरस रही है। ये नहीं है कि एक को कम एक को ज़्यादा उसकी कृपा मिल रही है, सबको समान कृपा उसकी मिलनी चाहिए, लेकिन मिलती नहीं है, क्योंकि हम उस कृपा को जानते ही नहीं हैं, समझते ही नहीं हैं। ईश्वर की कृपा को जि-, जि-, जो जितना ज़्यादा समझता है उतनी ही ज़्यादा उसको कृपा मिलती है। जिस प्रकार अगर सूर्य निकला हुआ है तो ये तो नहीं है कि सूर्य किसी एक को कम ज़्यादा धूप देगा, दूसरे को कम उससे ज़्यादा देगा, सबको इक्वल ही धूप मिलती है सूर्य के निकलने पर। ऐसे ही आप अग्नि के पास जाके खड़े हो जाओगे तो चाहे कोई भी खड़ा हो जाए उसके पास, सबको वो बराबर तपत देती है। ऐसे ही ईश्वर सर्वशक्तिमान है, वो सबको बराबर की दया देते हैं, लेकिन हम उस दया को लेने के लिए तैयार ही नहीं होते। क्यों? क्योंकि हमें पता ही नहीं कि ईश्वर की कितनी दया है और उस दया का क्या महत्व है, क्या वो तत्व है। तो जो व्यक्ति दया के तत्व को समझ लेता है उसको उतनी ही ज़्यादा दया मिलने लगती है और हर तरफ से ईश्वर की दया मतलब कृपा, कृपा उसकी बरसने लगती है। तो उसकी जब कृपा बरसेगी तो आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होने लगेगा। तो आपको प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में उठे तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप जब भी उठे, उठते ही ये वाक्य हर रोज़ बोलें। बोलना क्या है नोट कर लीजिएगा और रोज़ाना एक ही बात बोलनी है। सबसे पहले तो आप अपने ईश्वर को प्रणाम कर दें, उसके बाद आपको ये तीन वाक्य बोलनी है। पहला वाक्य है भगवान मेरे साथ हैं। पहला क्या है? भगवान मेरे साथ हैं। और दूसरा है भगवान की कृपा चारों ओर से मुझ पर बरस रही है। और तीसरा है अब सब कुछ बहुत अच्छा होगा। तीसरा क्या है? अब सब कुछ बहुत अच्छा होगा। तो ये तीन वाक्य फिर दोबारा दोहराने, फिर दोबारा दोहराने और तीन मिनट तक बस दोहराने हैं, बस ज़्यादा भी नहीं, केवल तीन मिनट तीन वाक्य अपने आप से ही बोलने हैं। आपका जीवन में वास्तव में चमत्कार होने लगेगा, क्योंकि ईश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। आप ये बोलते बोलते ही आपके अंदर भगवान की दया को आप जानने लगेंगे और उसकी कृपा आपको मिलने लगेगी। तो प्रतिदिन ये छोटा सा काम करें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इन जो भी हम बताते हैं इन बातों को प्रैक्टिकल करके देखा करो और प्रतिदिन किया करो, क्योंकि कोई भी काम कम से कम 21 दिन लगते हैं वो आदत आपकी बदलने में, आपके जीवन में कोई प्रभाव होने में। तो कम से कम आप 21 दिन बोल कर देखें, आपके जीवन में ज़रूर बदलाव होने लगेंगे। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।